नमस्कार दोस्तों, सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून। साल था 2015 का, यानी कि वर्तमान सरकार का ही पहला कार्यकाल। संसद का बजट सत्र शुरू हो चुका था। वित्त मंत्री थे तब अरुण जेटली जी। उन्होंने अपने भाषण की शुरुआत एक कविता से की। कविता क्या थी? कविता थी, कुछ तो फूल खिलाए हमने, कुछ तो फूल खिलाए हमने और कुछ फूल खिलाने हैं, मुश्किल यह है बाग में अब तक कांटे कई पुराने हैं। मुश्किल यह है बाग में अब तक कांटे कई पुराने हैं। अब साल आ गया है 2021, संसद का बजट सत्र चल रहा है, किसान धरने पर बैठे हैं, सत्तर इकहत्तर दिन हो गए हैं। इधर संसद में हंगामा चल रहा है किसानों की समस्याओं को लेकर। केंद्र सरकार इतनी डर चुकी है देश के अन्नदाता कहलाए जाने वाले किसानों को से कि चारों तरफ दिल्ली के ताड़ बाड़ लगा दी गई है। तार बाड़ भी ऐसी कि जो पाकिस्तान की सीमाओं के साथ लगती है, बीच में कांटे भी लगा दिए गए हैं, कीलें लगा दी गई हैं कि कहीं देश का अन्नदाता कहलाए जाने वाले किसान का गुस्सा इतना ना फूट जाए कि वो लुटियंस दिल्ली में प्रवेश कर जाए। बहरहाल, वर्तमान वित्त मंत्री सुश्री निर्मला सीतारमन जी ने 2021-22 के वित्तीय वर्ष का बजट जब पेश किया, उन्होंने भी एक कविता कही। वो कविता के बारे में बाद में। फिलहाल इस बजट को देश का विपक्ष, जैसा कि इस मुल्क की परिपाटी रही है, खराब बता रहा है, निराशाजनक बता रहा है, गरीब गुरबा के लिए बेहद अपमानजनक बता रहा है, तो विपक्ष के नेता इसकी जबरदस्त तारीफें कर रहे हैं। ऐसा हम अनादिकाल से देखते आए हैं। जब से मुझे याद है मैंने बजट को देखना शुरू किया तब से ऐसा ही होता है, तो ये हमारी परिपाटी है। इससे इतर मैं एक प्रयास कर रहा हूं बजट के उन पहलुओं को छूने का, उन पहलुओं को समझने का, आपसे साझा करने का, जिसके सहारे देश की अर्थव्यवस्था की असलियत को हम समझ सकें। सबसे पहली बात दोस्तों जो मेरी समझ में आती है वह यह कि स्वर्गीय अरुण जेटली जी द्वारा 2015-16 के बजट के समय कही गई कविता उससे पहले के बजट यानी यूपीए शासनकाल के बजट में कितना खरी उतरती है मैं नहीं जानता या कहना नहीं चाहूंगा अभी, लेकिन वर्तमान सरकार के छठे वर्ष में सातवें बजट में पूरी तरह खरी उतरती है। जेटली जी ने तब इन पंक्तियों को मनमोहन सिंह सरकार के संदर्भ में कहा था, सटीक लेकिन इस बजट पर ज़्यादा होती ये पंक्तियाँ नज़र आ रही हैं कि मुश्किल यह है कि बाग में अब तक कई कांटे पुराने हैं। तो निर्मला जी जो पिछले छह सालों में बजट आए, जिस प्रकार अर्थव्यवस्था का बंटाधार हुआ, उसके चलते भले ही भली बड़ी बड़ी आंकड़ेबाजी करने, असलियत लेकिन दोस्तों कुछ और है। असलियत क्या है? 2016 में हमारे वज़ीर आज़म शाह साहब 8 नवंबर की रात 8 बजे यकायक दूरदर्शन के माध्यम और दूरदर्शन के सौजन्य से अन्य टीवी चैनलों के माध्यम हमसे रूबरू हुए थे और उन्होंने 2016 नवंबर में 500 और हज़ार के नोटों की नोटबंदी का ऐलान कर दिया था। बेहद जल्दीबाजी में लिया गया फैसला जिसने इस देश की अर्थव्यवस्था को बदहाली की कगार में ला खड़ा किया है। जल्दबाजी में इस सरकार ने जीएसटी प्रणाली को लागू करने का फैसला लिया, जिससे बदहाल अर्थव्यवस्था और ज़्यादा खस्ताहाल हो गई। बेरोजगारी को रोक पाने की भारी विफलता हमारे सामने है। काले धन को लेकर बड़े बड़े वायदे किए गए थे और वो वायदे करने वाले में वर्तमान सत्ता प्रतिष्ठान तो था ही, प्रधानमंत्री मोदी जी तो थे ही, उनके साथ स्वामी रामदेव सरीखे लोग भी थे जो आज खामोश हैं। काले धन को लेकर भयावह सन्नाटा पसरा हुआ है और इस काले धन के कारण भी, जिसकी लिगेसी कांग्रेस के समय से चलती आई है, हमारी अर्थव्यवस्था पूरी तरह डूब चुकी है। बुनियादी समस्याओं से नजरें फेर कर सरकार को जुमलों के सहारे चलाने की प्रवृत्ति ने पिछले छह बरस के दौरान, मैं बहुत ज़ोर देकर और पूरे विश्वास के साथ आपको कहना चाहता हूँ, देश की इकोनॉमी को तबाह कर दिया है। रही सही कसर पूरी हो गई कोविड महामारी के चलते, पूरे विश्व में आर्थिक मंदी आई, हमारे यहाँ आर्थिक मंदी चली रही थी, उसने और ज़्यादा रसातल में हमारी अर्थव्यवस्था को पहुँचा दिया। 2021-22 के बजट का विश्लेषण करते हुए हमें इन सभी बातों को याद रखना आवश्यक है ताकि भारी भरकम सरकारी आंकड़ेबाजी के पीछे के सच को हम पहचान सकें। तो चलिए इस 5.4 trillion 5.4 trillion economy US dollar economy का <coughs> सपना दिखाने वाली सरकार के इस बजट पर एक नजर डालने का प्रयास करते हैं।
निर्मला सीतारमन जी के बजट का पूरा सार हमें ऐसा आभास देता है मानो कोविड-19 के चलते हमारी अर्थव्यवस्था में कोई फर्क पड़ा ही ना हो। रोरिंग इकोनॉमी लगती है हमारी, यदि हम माननीय वित्त मंत्री जी के भाषण को समझें, उसके सार को समझें। होना तो यह चाहिए था कि भारत भारी आर्थिक संकट झेल रहा देश का आम आदमी इस बजट से कुछ राहत पा पाता, लेकिन हुआ इसके ठीक उलट है। आम आदमी को राहत देने के इस संकट काल में सबसे बड़ी सहारा बनी MNREGA scheme, Mahatma Gandhi national rural development scheme का बजट इस बजट में भारी कटौती का शिकार बन गया है। आपको स्मरण रहे, शायद पीछे चित्र भी चल रहे हों, कि मनरेगा के कारण कोरोना में जब बेरोजगारी भयावह रूप से बढ़ी तो कम से कम 100 दिन का काम आम इंसान को, गरीब गुरबा को मिला था। इसी मनरेगा के कारण स्वयं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जो मुख्यमंत्री गुजरात रहते मनरेगा का मखौल उड़ाया करते थे, उन्होंने इस स्कीम की जबरदस्त तारीफ की थी। लेकिन इस स्कीम का बजट वर्तमान बजट में बुरी तरह काट दिया गया है। मैं उन्हीं पक्षों के बारे में, बजट के उन्हीं पक्षों के बारे में आपसे बात करने जा रहा हूं जो सीधे तौर पर आम आदमी को, निम्न मध्यम वर्ग को और कुछ हद तक मध्यम वर्ग को प्रभावित करते हैं। इनमें है रोजगार और मनरेगा, खाद्य सिक्योरिटी, फूड सिक्योरिटी, एजुकेशन यानी शिक्षा, स्वास्थ्य, सेवानिवृत्त कर्मचारियों को मिलने वाली पेंशन इत्यादि। देखिए, Mahatma Gandhi national rural guarantee scheme MNREGA के बजट में इस बार अड़तीस हजार पांच सौ रुपये, thirty eight thousand four hundred रुपये कम कर दिए गए। गत वर्ष, पिछले वर्ष बीस, दो हजार बीस इक्कीस के बजट में इस स्कीम का बजट था एक लाख ग्यारह हजार पांच सौ करोड़। याद रहे, मैं पुनः स्मरण दिला रहा हूं, मनरेगा काल में, कोविड काल में मनरेगा गरीब का सबसे बड़ा सहारा बन उभरी थी। ऐसे में सरकार का इस वित्तीय वर्ष में इस स्कीम के बजट में की गई कटौती केंद्र सरकार के जन सरोकारों पर बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा करती है। बिगेस्ट क्वेश्चन मार्क, सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह कि गवर्नमेंट ऐसे क्यों एक्शन ले रही है कि मनरेगा जैसी स्कीम जिसकी प्रधानमंत्री मोदी तारीफ करते हैं उसके बजट को कम कर दिया गया।
आप जानते हैं ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि सरकार के पास देश की अर्थव्यवस्था को उठाने के लिए, सरकार के राजस्व को, रेवेन्यू को बढ़ाने के लिए कोई भी ठोस नीति है ही नहीं। ग्रामीण महिलाओं के सशक्तिकरण की सबसे बड़ी परियोजना के बजट को कम किया जाना साफ करता है कि केंद्र सरकार भारी आर्थिक संकट का सामना कर रही है, जो वो कहना नहीं चाहती है, क्योंकि कह देगी तो उस सपने का क्या होगा जो, या उस जुमले का क्या होगा जो हमें बताया जा रहा है 5.4 ट्रिलियन यूएस डॉलर इकोनॉमी का। दूसरा देखिए, खाद्य सुरक्षा, फूड सिक्योरिटी। हमारे देश का किसान सड़क पर है पिछले इकहत्तर बहत्तर दिनों से और उस पर नाना प्रकार के जुल्म ढाए जा रहे हैं। सरकार किसानों के आंदोलन से इतना घबरा गई है कि हरियाणा में, दिल्ली के लगे से सटे सारे बॉर्डर्स में, यूपी के गाजीपुर वाले बॉर्डर में इंटरनेट खत्म कर दिए गए हैं, पत्रकारों तक को नहीं पहुंचने दिया जा रहा है, चारों तरफ ताड़ बाड़ लगा दी गई है, क्योंकि सरकार के पास किसानों के वाजिब प्रश्न के उत्तर नहीं है। ये तीन काले कानून क्यों लाए गए और क्यों सरकार उनको वापस लेने को तैयार नहीं है? ऐसे में फूड सिक्योरिटी की बात करना आवश्यक हो जाता है। फूड सिक्योरिटी, खाद्य सुरक्षा के प्रति इस सरकार का रुख बेहद हैरतनाक इस बजट में आया है। सरकार की नीतियां पूरी तरह कॉरपोरेट सेक्टर के आचार व्यवहार को सपोर्ट करने वाली नजर आ रही है। पिछले वर्ष के बजट में फूड सिक्योरिटी, जिनमें आपको याद रहे सरकारी सस्ते गल्ले की दुकानें, PDS public distribution system, anganwadi, mid day scheme scheme इत्यादि शामिल हैं, इनका कुल बजट 3.4 लाख करोड़ था, 3.44 लाख करोड़। दिल थाम के बैठिएगा, इस बजट में मनरेगा के बाद और मनरेगा से ज्यादा प्रहार इस फूड सिक्योरिटी में हुआ है। इसका बजट 2 लाख करोड़ कर दिया गया है, यानी कि 1.4 लाख करोड़ रुपए इसमें से कम कर दिए गए। What a tragedy friends, कैसी त्रासदी है इस मुल्क की। हम अन्य में आत्मनिर्भर देश बन चुके हैं दशकों पहले। आपको जानकर, यदि जानकारी ना हो तो आश्चर्य होगा कि हमारे सरकारी गोदामों में, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के गोदामों में जो देश की जरूरत है एक वर्ष की, उससे 5 गुना अधिक अन्न जमा है और सरकार इस स्टॉक का, इस अन्न के स्टॉक को अपनी बैलेंस शीट बढ़िया दिखाने के लिए सरकार के या देश के एसेट्स साइट में, जो इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट हैं, जो इकोनॉमिक्स को समझते हैं, वो जान पाएंगे मैं क्या कह रहा हूं कि एक और बैलेंस शीट में एसेट्स होते हैं, एक और लायबिलिटी होती है, यानी कि जो हमारे पर भार है और जो हमारा सहारा है। तो अन्न हमारा सहारा दिखाया जाता है, एसेट्स दिखाया जाता है कई लाख करोड़ का। अन्न स्टॉक में है, गोदामों में बंद है, लेकिन देश का आम आदमी आत्मनिर्भर भारत में करोड़ों की संख्या में भूखा सोता है। इससे बड़ी ट्रेजेडी कुछ नहीं हो सकती। और ऐसे मुल्क में इस बार फूड सिक्योरिटी का बिल सरकार ने बड़ी आसानी से कम कर दिया है। Great finance minister. स्वास्थ्य और शिक्षा, यहां पर भी दोस्तों भारी कटौती की गई है। 2021-22 यानी कि जो वर्तमान वित्त वर्ष है उसमें यह बजट था बयासी हजार चार सौ पैंतालीस हजार करोड़ का, जो स्वास्थ्य महकमे को दिया गया था। आने वाले वित्तीय वर्ष में इसे सात हजार आठ सौ पैंतालीस हजार रुपये कम कर दिया गया है। चौसठ हजार छह सौ करोड़ रुपया इस बार के बजट में दिया गया है। आप समझेंगे मैं गलत बयानी कर रहा हूं, क्योंकि वित्त मंत्री जी ने हेल्थ केयर के लिए भारी भरकम बजट के आवंटन की बात कही है, दो लाख तेईस हजार आठ सौ छियालीस करोड़। उन्होंने बताया है कि 2020-21 का जो बजट था उसमें राशि थी चौरानबे हजार पाँच सौ बावन करोड़। ये देखिए, मैं आपको बजट का जो, जो बजट उपलब्ध है हमको नए वर्ष का, उसका एक चार्ट दिखाता हूं जो बजट का हिस्सा है। ये चार्ट बताता है कि इस बार दो लाख तेईस हजार आठ सौ छियालीस करोड़ यानी कि एक सौ सैंतीस प्रतिशत अधिक बजट स्वास्थ्य के लिए दिया गया है। दरअसल ये केवल आंकड़ेबाजी है। इसमें से एक वन टाइम ग्रांट है जो केवल एक बार के लिए दी गई है, वो कोविड महामारी के चलते पैंतीस हजार करोड़ रुपया कोविड वैक्सीन के लिए है। इसे रेगुलर बजट के साथ नहीं जोड़ा जा सकता है, इसे अलग हटा दीजिए। वित्त मंत्री का कहना है कि नए बजट में एक सौ सैंतीस करोड़ की बढ़ोतरी की गई। केवल आंकड़ेबाजी। यदि बजट का गहराई से अध्ययन कीजिए तो समझ में आ जाएगा कि 2020-21 में जो पिचासी हजार अठानबे करोड़ का बजट था उसे इस बार कम कर दिया गया है और उसे कर दिया गया है तिहत्तर हजार नौ सौ इकतीस करोड़। इसे विस्तार से इसलिए समझने की जरूरत है, जो मैंने आपको चार्ट दिखाया कि आप यदि गौर करें तो दो लाख तेईस हजार आठ सौ छियासी करोड़ में से पैंतीस हजार तो कोविड का है जो अलग कर दीजिए। उसके अलावा इस बजट में इस बार आंकड़ेबाजी करके कुछ अन्य मदों के बजट जोड़ दिए गए हैं, जैसे ड्रिंकिंग वाटर एंड सैनिटेशन का साठ हजार करोड़ रुपया, खाने का न्यूट्रिशन का 2700 करोड़ रुपया, वाटर एंड सैनिटेशन पानी और सफाई का छत्तीस हजार करोड़ रुपया, इन तीनों को इसमें जोड़ दिया गया है और कह दिया गया एक सौ सैंतीस प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। हर बार जब बजट आता है दोस्तों, उससे पहले वित्त मंत्रालय ही एक इकोनॉमिक सर्वे जारी करता है। 2021 की इकोनॉमिक सर्वे में स्वास्थ्य पर क्या कहा गया, उसमें लिखा गया था एक बड़ा सा बढ़िया कैची सा जुमला, health care takes centre stage finally, यानी कि स्वास्थ्य सेवाओं को अंततः फोकस में ले लिया गया है। तो अर्थशास्त्रियों को भी लगा, हेल्थ सेक्टर के लोगों को लगा कि इस बार तो जबरदस्त बढ़ोतरी होने वाली है। हमने कोविड के समय में देखा कि किस प्रकार गांव देहात तो छोड़ दीजिए, बड़े शहरों के हॉस्पिटल्स में भी बेसिक सुविधाएं जैसे वेंटिलेटर्स, ऑक्सीजन आदि उपलब्ध नहीं थे। ऐसे में जब इकोनॉमिक सर्वे आया तो हम सबकी उम्मीद जगी कि सही में केंद्र सरकार स्वास्थ्य पर अपना विशेष फोकस करने जा रही है। I am sorry to से, मेरी समझ अनुसार केवल जुमलेबाजी है। जिस प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना, ये नई योजना है जिसका अनाउंसमेंट पक्ष, सत्ता पक्ष के दलों ने मेज थपथपाकर संसद में किया, उसमें बताया गया कि सरकार चौसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपया इस प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना के अंतर्गत देने जा रही है। दरअसल ये छह साल का बजट है, प्रति वर्ष इसमें दस हजार सात सौ करोड़ रुपए रखे गए हैं। अब आप अनुमान लगा लीजिए कि 130 करोड़ की जनसंख्या वाले देश में प्रति वर्ष दस हजार सात सौ करोड़ रुपया क्या इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर पाएंगे। ऊंट के मुंह में जीरे समान। 2017 में केंद्र सरकार नेशनल हेल्थ पॉलिसी लाई थी, राष्ट्रीय स्वास्थ्य योजना। इसमें कहा गया था कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, सकल घरेलू उत्पाद का उत्पाद का कम से कम ढाई से तीन प्रतिशत हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पर, स्वास्थ्य इंफ्रास्ट्रक्चर, हॉस्पिटल्स इत्यादि बनाने पर लगना चाहिए, जो वर्तमान में इस बजट में भी लगभग एक प्रतिशत के करीब ही है। यही कारण है दोस्तों कि 180 देशों की सूची में स्वास्थ्य के मामले में हम 145वें स्थान पर हैं, 145th। विश्व की इतनी बड़ी डेमोक्रेसी का ये हाल है। सामाजिक सुरक्षा यानी पेंशन, यहां भी नील बट्टा सन्नाटा। कैसा बद्दा मजाक है कि 2000 के दौर में ही केंद्र सरकारों ने जो सरकारी कर्मचारियों को रिटायरमेंट के बाद पेंशन मिलती थी, जो बहुत बड़ा आजीविका का सहारा होता था, उसको बंद करना शुरू कर दिया था। और अब आते आते जो जनता बिलो पॉवर्टी लाइन है, गरीबी रेखा से नीचे है, उसको बकायदा संसद में ऐलान करके बताया जा रहा है कि उनको 200 रुपया प्रति माह दिया जा रहा है।
निर्मला सीतारमन जी बताएँ कि दो सौ रुपये प्रति माह में कोई आदमी तीस दिन कैसे काट सकता है। What a joke. शायद इसीलिए राहुल गांधी इसे सूट बूट वालों की सरकार कहते हैं, अंबानी अडानी की सरकार कहते हैं। यदि आम आदमी से निकलकर कोई वित्त मंत्री बने, कोई खांटी राजनेता वित्त मंत्री बने, तो कम से कम ऐसी बात नहीं कहेगा या सोचेगा। वित्त मंत्री ने अमेरिकी डॉलर वाले 5.54 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था के अपने संकल्प को, अपनी सरकार के संकल्प को इस बजट में भी दोहराया। रोड, हाईवे, बुलेट ट्रेन आदि बनाने की बात कही। <coughs> बुलेट ट्रेन का जिक्र करते वक्त मुझे याद आ रहा है कि ऑलरेडी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरदार वल्लभ भाई पटेल की एक आदमकद प्रतिमा 3000 करोड़ रुपया लगा के बना चुके हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति की तर्ज पर अपने लिए दो विशेष विमान भी प्रधानमंत्री मोदी जी मंगा चुके हैं। हाईटेक नई संसद बना रहे हैं। ये सब क्यों? ताकि इतिहास उनको याद रखे, उनके पद चिन्हों के निशान पड़े रहें। इसके लिए भूखी प्यासी जनता से कर के रूप में वसूल की जा रही राशि को ऐसे कामों में लगाया जा रहा है जिसका आम जनता से कोई लेना देना नहीं। गरीब गुरबा का क्या है? रघुवीर सहाय ने कहा था, वो याद दिलाता हूं, फटे कपड़े पहन इस मुल्क का हर चरणा भारत भाग्य विधाता का गुण गाने का अभिशप्त तो है ही, बना रहेगा। <clears throat> वित्त मंत्री जी ने शायद पश्चिम बंगाल में होने जा रहे विधानसभा चुनावों के दृष्टिगत इस बजट में गुरुवर रविंद्रनाथ ठाकुर को याद किया। उन्होंने अपनी कविता की दो पंक्ति, उन्होंने उनकी कविता की दो पंक्तियां इस बजट भाषण में कही हैं। वो उन्होंने कहा, विश्वास वो चिड़िया है जो प्रकाश की अनुभूति कराती है और तब गाती है जब भोर में भी अंधकार बना रहता है। वित्त मंत्री जी ने कहा। उन्होंने बजट भाषण का अंत आते आते तमिलनाडु के कवि फिलोसफर थिरुवल्लूर को याद किया और उन्होंने उनके कथन का जिक्र किया कि अ किंग और ruler is the one who creates and acquires wealth, protects and distributes it for common man. यानी कि राजा असल में या नेता असल में वो होता है जो वेल्थ को, धन को अर्जित करता है और उसको गरीब गुरबा में, कॉमन आदमी को में बांटने का, उसकी भलाई के कामों में लगाने का काम करता है। देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने समाजवादी पूंजीवाद की नीति बनाते वक्त मुझे लगता है थिरुवल्लूर को अवश्य याद किया होगा। उन्होंने एक से बढ़कर एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, सरकारी कंपनियों की नींव रखी।
उनकी सुपुत्री जब प्रधानमंत्री बनी श्रीमती इंदिरा गांधी जी, तो उन्होंने एक बड़ा रिवॉल्यूशनरी कदम उठाते हुए देश के धन्ना सेठाओं, सेठों के हाथों में संचालित बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया था। वर्तमान सरकार क्या कर रही है? वर्तमान सरकार कॉरपोरेट की तरफ पूरी तरह झुकी नजर आ रही है। सरकारी कंपनियों को बेचे जाने से आगे निकलकर अब इस बजट में इशारा किया गया है या बताया गया है कि अब ये जो निजीकरण कर से राष्ट्रीयकृत किए गए बैंक थे, इनको वापस सरकारी हाथों में से निकालकर प्राइवेट सेक्टर को सौंपा जा रहा है। बजट में वित्त मंत्री क्या कहती हैं इस बाबत जानिए। एक टॉपिक है डिसइन्वेस्टमेंट, विनिवेश और रणनीतिक विक्रय, disinvestment and strategy for disinvestment. कोविड-19 के बावजूद, ये वित्त मंत्री जी कह रही हैं, कोविड-19 के बावजूद हम रणनीतिक विनिवेश की दिशा में काम करते रहे हैं। अब सुनिए नाम, जो बेचारे नेहरू जी और उनके बाद के प्रधानमंत्री सरकारी कंपनियां बना गए खरबों की, उनका लिस्ट देखिए। Bharat Petroleum and Chemicals Limited, Air India, Shipping Corporation of India, Container Corporation of India, IDBI Bank, BEML, Pawan Hans, Neelachal Ispat Nigam के साथ होने वाले, उनको डिसइन्वेस्ट करने वाले लेन देन बीस हजार इक्कीस बाईस में पूरे हो जाएंगे और वर्ष इक्कीस बाईस में हम आईडीबीआई बैंक के अलावा, सरकारी बैंक के अलावा दो अन्य सार्वजनिक बैंकों का और एक बीमा कंपनी, भगवान जाने कौन सी बीमा कंपनी पर प्राइवेट ताकतवर लोगों की नजर पड़ गई है और कौन से वो दो सरकारी बैंक हैं, उन दो बैंकों और एक बीमा कंपनी का निजीकरण करने जा रहे हैं, उसका प्रस्ताव रख रहे हैं। वित्त मंत्री जी ने कहा इसके लिए वैधानिक संशोधनों की जरूरत पड़ेगी और इसी सत्र में हम उन संशोधनों को लाने का प्रयास कर रहे हैं। <clears throat> वित्त मंत्री ने थिरुवरूर का तमिल स्कॉलर और पोएट का जिक्र करते हुए राजा कैसा हो इसकी व्याख्या की, तो मुझे तुलसीदास जी याद आ गए। तुलसीदास जी कहते हैं, गौर से सुनिएगा, तुलसीदास जी कहते हैं, और जो कहते हैं वो मेरा इशारा समझने का जिम्मा आपका। जा सुराज प्रिय प्रजा दुखारी, जा सुराज प्रिय प्रजा दुखारी, तो नप अवस नरक अधिकारी। यानी जिस राज्य की प्रजा दुखी रहती हो उस राज्य का नृप यानी राजा नरक का अधिकारी होता है। हमारे किसान दुखी हैं इन दिनों, सड़कों पर हैं। हमारे बेरोजगार भाई बहन दुखी हैं।
पूरा मुल्क ही दुखी है। अब राजा आप जाने। तुलसीदास जी ने राम राज्य की व्याख्या की, मुझे स्मरण हो आया। स्मरण इसलिए हो आया कि वर्तमान सरकार, सत्ता प्रतिष्ठान हमेशा से ही राम राज्य की कल्पना को, उसकी अवधारणा को मूर्त रूप देने का वादा हमसे करता आया है। और याद रहे दोस्तों, वादा राम राज्य का खरबों का मंदिर बनाकर नहीं पूरा हो सकता। उसके लिए राइट इंटेंशंस चाहिए, ईमानदार नीति, ईमानदार संकल्प चाहिए। तो सुनिए, ऐसे बजट में जिसमें पहले से ही आकाश छू रहे पेट्रोल और डीजल के दाम को, दामों पर एक कृषि आधारित सेस यानी कि टैक्स लगा दिया गया हो, तो तुलसीदास जी का स्मरण राम राज्य की कल्पना की अवधारणा सामने रखना चाह रहा हूं। तुलसीदास जी कहते हैं कि राम के राज्य में कर लेने की क्या व्यवस्था थी। हमारे यहां कर लेने की क्या व्यवस्था है आप जानते हैं, निचोड़ लो जितना है, दो मत कुछ, जनता को खींचते रहो, क्योंकि और तो रेवेन्यू जनरेट करना आपको आता नहीं है, इसलिए जो है उसी से खींचते रहो, या जो बनी कम, बड़ी कंपनियां हैं सरकारी उनको बेचते रहो। तुलसीदास जी कहते हैं कि राम राज्य में जनता से कर लेने की व्यवस्था ऐसी थी जैसे सूर्य पृथ्वी से कर लेता है, रोशनी देता है तो कर लेता है। कैसे लेता है कर? जहां पर अधिक पानी है, समुद्र अथाह पानी है, उससे थोड़ा पानी सोख लेता है। समुद्र को भी अंदाज नहीं आता है, सागर को पता भी नहीं चलता है कि सूर्य महाराज ने मेरे से पानी सोख लिया है। जहां और अन्य स्थानों पर नदियों में, तालाबों में बहुत पानी होता है, सूर्य भगवान वहां से जल सोख लेते हैं। फिर करते क्या हैं उसका? उसको बादल बनाते हैं और उन जगहों में बरसा देते हैं जहां पर अकाल पड़ा हो। अर्थ क्या है? अर्थ यह है कि जब अथाह में से कुछ निकालते हैं तो पता नहीं चलता, किसी को अंदाज नहीं आता है, ना सागर को, ना नदी को, ना तालाब को, और वो खुशी खुशी कर दे देते हैं और बरसाते वहां हैं जहां पर उस चीज की कमी हो, हर एक को पता चल जाता है। बरसत हरसत सब सखें, बरसत हरसत सब सखें, बरसते हुए सभी को पता चलता है, सभी प्रसन्न होते हैं। करसत सखे ना कोय, जब कर लेते हैं तो पता भी नहीं चलता। तुलसी प्रभा सुभाग से, तुलसी प्रभा सुभाग से भूप भूप भानु सो होए। वो प्रजा बड़ी भाग्यशाली है जहां का भूप, जहां का राजा भानु यानी सूर्य भगवान जैसा हो।
हमारी वित्त मंत्री जी और वर्तमान सरकार ये बजट बनाते हुए पूरी तरह एक चीज मेरी दृष्टि से स्पष्ट कर गई है कि सरकार प्रो कॉरपोरेट है, गरीब गुरबा को भूल चुकी है। मैं समझता हूं यही एक बड़ा कारण है कि कृषि क्षेत्र में काम करने वाले हमारे किसान जब उनके कथित भले के लिए बनाए गए कानूनों के विरोध में सत्तर बहत्तर दिनों से आंदोलनरत हैं तो उनको डराया धमकाया जा रहा है, क्योंकि तीनों के तीन जो कानून है वो प्रथम दृष्टिया ही प्रो कॉरपोरेट नजर आते हैं। भूल गए रामराज में जो राजा राम थे वो क्या कहते थे, कौन भूल गए? राजा राम के नाम पर सत्ता में पहुंचे हमारे मित्र, हमारे नेता तुलसीदास कहते हैं राम राज्य में बड़े पूंजीपतियों, धनवान लोगों की पसंद की वस्तु पर एक्स्ट्रा टैक्स लगाया जाता था। ये मांग हमारे यहां भी बहुत समय से हो रही है। लग्जरी गाड़ियों में जो लाखों की गाड़ियां उनमें टैक्स लगाइए, मगर साइकिल को फ्री कीजिए, ऑटो रिक्शा को फ्री कीजिए, उससे टैक्स हटा दीजिए। बड़े-बड़े जो भवन हैं उनमें जबरदस्त टैक्स लगाइए, सर्कल रेट बढ़ाइए, रजिस्ट्री की कीमत बढ़ाइए, मगर एक उस कीमत का जो मकान हो, जो आम आदमी की पॉकेट को अलाउ करता हो, उसको टैक्स फ्री कीजिए। राम राज्य में गरीब के जीवन को प्रभावित करने वाली वस्तुओं में बकौल तुलसीदास जी कोई टैक्स नहीं होता था। सुनिए, मणि माणिक महंगे किए सहजे तृण जल नाज। मणि माणिकों को महंगा किया गया राम राज्य में और सस्ता या सहजा किया गया तृण को, जल को, नाज को। तुलसी सोई जानिए, तुलसी सोई जानिए राम गरीब नवाज। हमारे प्रधानमंत्री जी भी यदि चाहें तो इतिहास उनको गरीब नवाज के रूप में याद कर सकता है, उनका स्मरण करेगा, लेकिन उसके लिए प्रो कॉर्पोरेट नीतियों को मोदी जी छोड़ना पड़ेगा। हालांकि राम राज्य की बात करना दोस्तों, तुलसीदास, कबीर, रहीम की बात करना, उनके दोहों को याद करना मुझे <clears throat> मुझे लगता है अब अर्थहीन हो गया है। वक्त बदला है, दौर बदला है, निज़ाम बदल गए। अब ना तो कहीं राजा राम जैसा राजा है, ना उन जैसा राम राज्य है। रहीम का एक दो, दोहा मुझे चलते चलते याद आ गया। रहीम जी का एक दोहा सुनिए। उन्होंने कहा, फर्जी सहा है ना सके, फर्जी सहा ना है सके, गति टेढ़ी तासीर, रहीमन सीधी चाल सौ प्यादो होत वजी, वजीर। यानी कि फर्जी जो राजा होता है, फर्जी राजा जो होता है, या जो राजा होता है वो अगर फर्जी तरीके से चलेगा, गलत उसकी टेढ़ी तासीर होगी तो कभी राजा नहीं बन पाएगा। रहीमदास कह रहे हैं सीधी चाल चलो तो जो प्यादा भी होता है वो भी वजीर बन जाता है। अब रहीम जी कहते हैं फर्जी चाल चल के कोई राजा नहीं बन सकता, सीधी चाल चल के प्यादा भी वकील हो सकता है, वजीर हो सकता है। तो यदि सोचिए ऐसा होता तो जो आज हमारे विभिन्न राज्यों में केंद्र सरकारों के टॉप बॉसेस हैं, क्या वो टॉप बॉस बन जाते? सीधी बात है कि वो टॉप बॉस इसलिए बने क्योंकि उनकी चाल भी टेढ़ी थी, है। बहरहाल, बजट मेरी समझ से दोस्तों महज आंकड़े आंकड़ेबाजियों का खेल है, एक बाजीगरी है, जगलरी है। यह सरकार वित्त व्यवस्था को, वित्तीय प्लानिंग को बना पाने में, संभाल पाने में सर्वथा विफल होती नजर आ रही है। जन सरोकारों से इस बजट के अनुसार जो हमने, मैंने अभी आपको कुछ पहलू जिसके समझाए और जो मैंने पूरा बजट समझा, इस सरकार का कुछ लेना देना नहीं है, केवल जुमलेबाजी है। गोदी और चारणी मीडिया के जरिए, पत्तलकार पत्रकार जिन्हें कहा जा रहा उनके जरिए सपने दिखाए जा रहे हैं, भरमाने का खेल खेला जा रहा है। ऐसे में इस पूरे माहौल में राम राज्य की बात कहना, राम राज्य की कल्पना करना मेरी समझ से बिल्कुल बेकार बात है। आपसे मेरा अनुरोध है कि बजट को पढ़ने का प्रयास जरूर कीजिएगा। इसलिए जरूरी है मित्रों, जब आप बजट पढ़ेंगे, बजट को पढ़ने के बाद आप सारे जुमलों को आत्मनिर्भर, made in India, make in India तमाम को समझ सकेंगे और आने वाले समय पर आपका राजा कैसा हो, वो जो सीधी चाल चलता हो या जो टेढ़ी चाल चलता हो, इस फर्क को महसूस करके जाति, धर्म इत्यादि से ऊपर केवल एक सशक्त लोकतंत्र बनाने के लिए अपना मतदान कर सकेंगे। धन्यवाद दोस्तों।